कोर्प्टोर सरकार द्वारा पत्रकारों की सुरक्षा की लागताओं की बावजूर पत्रकारों के साथ मारपीट और अफ़त्रता का मामला सामने आही जाता है जिहां आपको बता दे की एक ऐसा ही मामला जनपसीताफूर के थाना इमलिया सिल्टानपूर की चौकी काजी कमालपूर छेतर में खरनन माफियाओं द्वारा मिट्टी खरनन का कारे किया जा रहा था सुचना मिले पर आर्ट कंटी फोर चैनल की ब्यूरो चीफ थरमेंद्र कुमार कवरिज के लिए मौके पर पहुचे वहीं पर कवरिज के दोरान ही खरनन माफिया द्वारा उनके साथ अभधरता की गई और कहा गया हमारे पास परमिट है जो करना है कर लो उसके बाद पत्रकार वापस अपने घर चले गए कुछ देर बाद पत्रकार के पास हर नेक सीख नामक एक व्यक्ति का फोन आता है वो व्यक्ति पत्रकार से धमकी दे कर कहता है कि तुम आए दिन मोबाइल लेकर वीडियो बनाने आ जाते हो अभी तुम मुझे जानते नहीं हो और मेरा भी इस मशीन में 50% का हिस्सा है आज के बाद मेरी मशी की तरफ आम जाना नहीं तो वापस जाने के लायक नहीं रहोगे वहीं धंकी भरे इस फोन कॉल के बाद पत्रकार ने थाने में लिखित तहरीर देते हुए अपनी सुरक्षा को लेकर न्याय की गुहार लगाई है ऐसे में सवाल उठ रहा है कि योगी सरकार भी पत्रकारों है कौन थे ध्रमेंदर बोल्यों है हं हाह पत्रकार महरा जी ह्ठ का हुआ है यह हर्ह locksली मिम्न मैं अगाल अफड़ा हुआ है हर्हकली मिखला कुछ नहीं पूंपी Pacën कामरायन खाली गया नहीं है थे औरoff आर यह उटे काम से लुड़ा इा वर्हितन जो़न कि अपने काम से काम रखो ज्यादा नेजागिरी करोगे तो गान तोड़ देंगे तुम्हारी हम पत्रकारता तुम्हारी देखने ना क्या होता है हाँ होस मेरहना यह बताया दे रहा हूं मैं आप एक मशीन है हाँ मेरा 50% सेर है इस मशीन में हाँ ज्यादा गुंड़ ही करोगे तो अभी तुमको दिखा दूगा उकाद तुम्हारी और तुम पत्रकार बोला ले ना जिसको जिसको बोलाना पत्रकारों को नहीं हम गुंड़ आज सेरी पत्रकार काम होता है घर गर करेंगे तो समझ लेणा अच्छ पिर तुमको को बता देंगा पत-ता किसी की जाता इती ? सिताफुर से आशुतोष अग्भी हुत्री की रिपोर्ट टीवी वान इंडिया दियोज झाल